Hello friend, welcome back to my channel. आज बात करने वाला हूँ मैं एक दिग्गज कंपनी के बारे में। जब से लिस्टेड हुई है लगातार निवेशकों को अच्छा पैसा बना के दिया है इस शेयर ने। मोनोपोली बिजनेस है। मैं बात कर रहा हूँ IRCTC के शेयर के बारे में। लगातार अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने के बाद कोरोना के वजह से इसमें अच्छा खासा करेक्शन भी आ चुका है। तो लॉन्ग टर्म के लिए यदि पोर्टफोलियो बनाना है आपको, 15 से 20 साल के लिए पोर्टफोलियो बनाना है और शेयर मार्केट से पैसे वाला बनना है, तो IRCTC एक शानदार पिक हो सकती है आपके पोर्टफोलियो के लिए। तो एसआईपी मोड पे स्टैगर्ड मैनर में आप इसे अपने पोर्टफोलियो में धीरे-धीरे करके ऐड कीजिए और जो भी शेयर लीजिएगा उसे लॉन्ग टर्म के लिए लीजिएगा ताकि पैसा बने। सीटीसी के शेयर की ये की रेलवे को बिलोंग करता है, जैसा कि आपको पता है। हाल की लिस्टिंग है, ज़्यादा पुरानी लिस्टिंग भी नहीं है। बीएसई और एनएसई दोनों में ही लिस्टेड स्टॉक है। बेहतरीन कंपनी, आपको पोर्टफोलियो में स्टॉक ज़रूर होना चाहिए। आप इसे चाहे धीरे-धीरे खरीदें, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक होना चाहिए यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो अपना बना रहे हैं। तो आइए देखते हैं एनएसई पे कैसा कामकाज हुआ। करीब एक दशमलव जीरो चार परसेंट आज एनएसई पे तेज़ दिखाई दे रहा है, करीब करीब साढ़े चौदह रुपये। जो एडजस्टेड प्राइस है इसका चौदह सौ नौ रुपये। प्रीवियस क्लोज इसका तेरह सौ पचानवे रुपये था और वहीं जो आज ये ओपन हुआ था चौदह सौ रुपये पे। दिन का जो हाई है चौदह सौ सत्ताईस है और वहीं दिन का लो तेरह सौ इक्यानवे रुपये का है। लॉन्ग टर्म के लिए यदि पोर्टफोलियो आप बनाते हैं, लॉन्ग टर्म से मतलब 10 से 15 साल के लिए यदि पोर्टफोलियो बनाया जा रहा है तो IRCTC एक शानदार पिक हो सकती है आपके पोर्टफोलियो के लिए। तो आज बीएसई में करीब एक परसेंट इसमें तेज़ी दिखाई दे रही है। वहीं एक वीक में IRCTC ने जो रिटर्न कमा के दिया है अपने निवेशकों को वो minus one point six three percent का रिटर्न है। एक महीने में जो इसने रिटर्न बना के दिया eleven point five five percent का पॉजिटिव रिटर्न है। 2020 में पचास दशमलव नौ दो परसेंट का देख सकते हैं आप पॉजिटिव रिटर्न इसने कमा के दिया है। और वहीं एक साल में इसका जो डाटा अवेलेबल नहीं है, जैसा कि आपको पता है लास्ट ईयर इसकी लिस्टिंग हुई है जुलाई के महीने में, तो ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा शानदार हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए। ऐड कीजिए किसी भी डिप में, जब भी मौका मिले आप इसके थोड़े थोड़े शेयर उठाते चलिए, ये आपको बड़ा पैसा बना के दे सकता है लॉन्ग टर्म में। तो मैं एक बात बताना चाहता हूँ, आप जो भी शेयर ऐड कीजिए उसे लॉन्ग टर्म के लिए ही ऐड कीजिए यदि पैसा बनाना चाहते हैं। यदि आप हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार या एक लाख रुपए में खुश हैं तो शेयर मार्केट फिर आई थिंक आपके लिए है नहीं। यहाँ पे पैसा बहुत बड़ा बन सकता है जो आपने किसी ने नहीं सोचा होगा कितना बड़ा। तो आप चाहे इन्वेस्ट कम करिए पैसा, लेकिन समय बढ़ाइए अपना। समय इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आइए देखते हैं आज कैसे एनएसई में इसमें कारोबार कैसा हुआ है। तो करीब जो आज 18 जून के दिन जो क्लोजिंग देखने को मिली है IRCTC में चौदह सौ नौ रुपये के आसपास देखने को मिली है। वहीं वॉल्यूम जो ट्रेड हुए इसमें वो छः लाख उनचास हज़ार एक सौ बत्तीस शेयर, फेस वैल्यू स्टॉक की दस रुपये की है। बावन वीक लो इसका जो है वो छः सौ पच्चीस रुपये, वहीं बावन वीक हाई इसका उन्नीस सौ चौरानवे रुपये का है। लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कीजिए, आपको बहुत बड़ा पैसा बना के देगा। और वीडियो में आप बने रहिए, मैं आपको इसका लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों भी टारगेट भी बताऊंगा ताकि आप ये जान सकें कि ये अभी तक कहाँ जाने वाला है आगे आने वाले समय में।
लोगों को मेरे पास बहुत कमेंट आ रहे हैं कि सर IRCTC में मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। तो मैं इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है कि IRCTC में करने की कुछ ज़रूरत नहीं है, आप इसे एसआईपी मोड पे बस अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते रहिए, पैसा तो अपने आप ही बना के देगा। पूरी तरीके से debt free company, government company, आप जानते हैं। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो 87.40% की होल्डिंग है। एफआईआई इसमें 1.70% है। म्यूचुअल फंड इसमें 2.05%, वहीं अदर कंपनियां जो हैं इसमें 0.05% है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 8.65%, वहीं अदर डीआईआई इसमें जो होल्डिंग रखते हैं वो one zero point one five percent की होल्डिंग रखते हैं। तो स्टॉक किसी भी तरीके से कमज़ोर नहीं है, बेहतरीन स्टॉक है। आपको पता है करीब करीब दो हज़ार रुपये के आसपास का हाई था, सौ परसेंट से ज़्यादा की रैली इसने एक साल के अंदर दिखा दी थी। तो आप इसे ऐड कीजिए, मार्केट में जब रैली स्टार्ट होगी, बूम आएगा और तो ये सेक्टर पीछे नहीं चलने वाला है। और अभी एक मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ कि कोरोना की वजह से जब ट्रेनें अभी चल तो रही हैं लेकिन इसमें ज़्यादा पैसेंजर ट्रेवल नहीं कर रहे हैं। जैसे ही ये पैंडमिक का असर कम होगा, पब्लिक ट्रेवलिंग मोड पे आएगी, शेयर को पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप इसको ऐड कीजिए, अच्छा खासा आपको पैसा बना के दे सकता है लॉन्ग टर्म में। मेजोरिटी शेयर होल्डर जो है वो प्रमोटर हैं, plus promoter holding none. Mutual fund की पंद्रह स्कीमों ने दो दशमलव जीरो फाइव परसेंट की होल्डिंग दे रखी है। एफ आई आई की वन पॉइंट सेवन परसेंट की होल्डिंग है, करीब करीब बत्तीस स्कीमों ने पैसा लगाया हुआ है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास 87.4% की, वहीं इंडिविजुअल इन्वेस्टर मतलब हम आप जैसे लोग जो हैं रिटेल इन्वेस्टर 7.05% की होल्डिंग इसमें रखते हैं। पूरी तरीके से डेट फ्री कंपनी है, बहुत ही शानदार बिजनेस मॉडल है इस कंपनी का। टूरिज्म सेक्टर में भी है, कैटरिंग सेक्टर में भी है, रेलवे का भी काम करती है, ऑनलाइन टिकट बुकिंग से भी इसका पैसा आता है और बेहतरीन कंपनी हो सकती है आपके पोर्टफोलियो को। तो इसे आप ज़रूर ऐड कीजिए, किसी भी गिरावट में ऐड कीजिए। अभी तो फ़िलहाल ये कंसोलिडेट मोड पे है, बहुत तेज़ी से पैसा आपको बना के देगा। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जब भी मौका मिले ऐड करते चलिए। लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत ही फेवरेबल पिक हो सकती है आप पोर्ट के पोर्टफोलियो के लिए। तो आइए अभी हम इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म का टारगेट और डिस्कस कर लेते हैं। तो मेरा जो शॉर्ट टर्म का टारगेट IRCTC में है, मेरा शॉर्ट टर्म का टारगेट से मेरा मतलब है एक, सॉरी तीन से चार महीने का, वो मेरा जो टारगेट है वो सत्रह सौ के आसपास है। मैंने टारगेट शॉर्ट टर्म का कम इसलिए दिया है क्योंकि मार्केट में अभी कोरोना पैंडेमिक की वजह से बहुत अनसर्टेनिटी है। जैसे ही इसमें अनसर्टेनिटी कम होगी तब ये रॉकेट बनना स्टार्ट होगा। तो लॉन्ग टर्म से मेरा मतलब एक से डेढ़ साल का है, टारगेट मेरा है बाईस सौ रुपये का लॉन्ग टर्म का। तो आप ऐड कीजिए किसी भी गिरावट में, बेहतरीन पिक हो सकती है आपके पोर्टफोलियो के लिए, कोई भी कमी नहीं इस कंपनी में, बेहतरीन कंपनी है और बहुत बड़ी होल्डिंग गवर्नमेंट की आपने देखी ली, 87% से ज़्यादा की होल्डिंग गवर्नमेंट के पास है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार स्टॉक हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए।